हेलो स्टूरेंट्स आप सभी का सवागत है हमारे इस यूट्यूब चैनल पर और आज हम लोग बात करने आ ले हैं एर्थ और सेवन्थ क्लास की इंगलिस सब्जेक्ट जेनेरिक वक्सीट के बारे में बच्चो यहाँ पर आपको अपना नेम लिखना है और यहाँ पर अपनी टीचर का नेम लिखना है आईए देखते हैं इस वक्सीट में क्या दिया गया है तो बच्चो इस वक्सीट में बोला गया है पहला कोस्टन क्या है पहला कोस्टन है कि write down क्या बोला गया write down three things that you are favorite past time activities ठीक है जो आपको time pass करने की activities में favorite चीज़े है जैसे मेरी क्या है favorite आप अपनी favorite चीज़े लिख सकते हैं आपकी activities जो आपको time pass करने में help करती है में अपनी बता रहा हो को जैसे मुझे singing बहुत पसंद है ठीक है singing हो गया dancing हो गया ठीक और playing अगर आप चाहें तो आप भी ये activities लिख सकते हैं singing, dancing and playing आगे ये देखते हैं इसमें क्या दिया गया है आगे दिया गया है बच्चो की आगे बुला गया है इसमें की write five words that describe your choosing from the box blue ठीक है नीचे आपको एक box दिया गया इसमें से आपको पाँच words choice करने हैं जो आपके लिए बिल्कुल perfect हों ठीक है अगर हम इसमें देखें तो देखें आपको मैं बताऊं अगर मेरी choice होती तो मैं क्या choice करता है hard working ठीक है मैं क्या हूँ hard working people हूँ यानि कि बहुत ज़्यादा महनत करने वाला वक्ती हूँ मैं smart person हूँ और मैं क्या हूँ friendly हूँ ठीक है मतलब मेरा easily सब दोस्त बन जाते हैं सबसे easily दोस्ती कर लेता हूँ और funny person हूँ ठीक है अगर आप चाहो तो आप भी यही words लिख सकते हो ठीक है और अगर आप चाहो तो आप इनको नहीं आपको जो पसंद हो वो लिख सकते हो ठीक है आपको जो पसंद आए आप वो words भी यहाँ पर लिख सकते हो ठीक है तो आप यहाँ क्या लिख लोगे Funny, ठीक है, यहां लिख देना Funny, यहां लिख देना Hard Working, ठीक है, इस वाले में लिख देना Smart, यहां लिख देना Friendly, और यहां लिख देना Lucky, ठीक, इसके बाद आईए आगे देखते हैं क्या दिया गया है, आगे दिया गया है Think and Write Your Strength, ठीक है, Pick the Word and Choice from the Word Box, आप चाहो तो अपने आप से भी पिक कर सकते हो, कि Strength के Word और Choice भी कर सकते हो, यहां से, ठीक है जैसे, आप Honest Person हो सकते हो, आप Focused कर सकते हो, चीजों को Focused करने आले Person हो सकते हो, आप Caring यानि चीजों को Care करने वाले Person हो सकते हो Kind, ठीक है, Helpful, आप दूसरों की Help करते हो, Dedicated, हमेशा दूसरों के लिए Dedicated रहते हो, यानि दूसरों के काम करने के लिए हमेशा तत पर खड़े रहते हो Hard Working Person हो, Polite हो, ठीक है, Good Listener हो, यानि अच्छे सुनने वाले हो, Respectfully Person हो, ठीक है, दूसरों से दोस्ती अच्छे से हो जाती है और Creative Person हो, ठीक है, इस तरीके से आप अपने लिए कुछ भी लिख सकते हो, आपकी जो Strength हो तो मैं देखिए, मुझे यहाँ पर लिखना है, तो Honest, ठीक, आप लिख देना, आप Hard Working लिख देना, ठीक है आप क्या हो, Friendly होगे, Friendly Person लिख देना, Mindful लिख देना, ठीक है और Focused लिख देना, और Helpful, ठीक है, आप इसमें से कोई भी वर्ड लिख देना और अगर कोई और लिखने का मन हो, तो Word लिख देना, कोई दिक्कत की बात नहीं है फोर्थ क्या है, वक्सीट, फोर्थ है, Write down the three things that made you smile today ऐसी कोई तीन बाते लिखे हैं, जो आज आपको खुस करती हो, ठीक है पहला क्या हो गया, Solving Worksheet, ठीक है, आप लिख सकते हो Solving my DOE Worksheet, ठीक, आप ये लिख सकते हो, दूसरा क्या लिखते हो Playing Games, ठीक है, क्या लिख होगे, Playing Games, ठीक है और चाथा क्या लिख सकते हो, When I eating, क्या लिखेंगे, तीसरा क्या लिख देंगे, इसका When I eating a sweet dish, जब मैं क्या करती हूँ, जब मैं क्या करता हूँ, या When हटा के आप डैरेक्ट इससे भी लिख सकते हो, I eating a sweet dish, ठीक है तो आप चाहो तो एक ये एक्जाम्पिल भी लिख सकते हो, कोई दिक्कत की बात नहीं है, ठीक है आपको वीडियो कैसी लगी, कमेंट करकर ज़रूर बता है, आपकी बक्सित यहीं पर समाप्त होती है ठीक है, लाइक करें हमारे चैनल को, सस्कायब करें सुरी सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को लाइक करें हमारी वीडियोस को और कमेंट जरूर करें और आपका नाम क्या है आप अपना नाम हमारे कमेंट बॉक्स में लिखिएगा जरूर ठीक है धन्यवाद बच्चो